Sanjay Dutt को lung cancer की खबर सुन उनके करीबी लोग और फैंस बहुत दुखी हैं। सीने में दर्द और सांस लेने में दिक्कत की समस्या लेकर मुंबई के लीलावती अस्पताल पहुंचे Sanjay Dutt ने सोचा भी नहीं होगा कि उनकी जिंदगी में कैंसर नाम का भूचाल फिर आ जाएगा। संजय की तबीयत 8 अगस्त से ही नासाज चल रही थी। 8 अगस्त को संजय को सांस लेने में तकलीफ हुई तो उन्होंने डॉक्टर से परामर्श लिया। संजू बाबा को चिंता थी कि कहीं वो कोरोना से संक्रमित तो नहीं हो गए हैं। घर पर रहकर ही संजय ने ऑक्सीमीटर पर अपना ऑक्सीजन लेवल चेक किया, जो काफी डाउन मिला। सुरक्षा लिहाज से संजय को लीलावती अस्पताल बुलाया गया ताकि चेकअप किया जा सके। यहां पर संजय अपनी बहन प्रिया दत्त और एक दोस्त के साथ पहुंचे। हालांकि संजय ने बताया कि वो पहले ही कोरोना टेस्ट करा चुके हैं और रिपोर्ट नेगेटिव आई है, लेकिन फिर भी उन्हें कोरोना के इन्फेक्शन जैसा लग रहा है। Sanjay Dutt के जहन में दूर दूर तक नहीं था कि वो कैंसर से पीड़ित हैं और शायद यही तो जिंदगी है। जब आप सोचते हैं कि सब ठीक है तब कोई ना कोई चुनौती आ ही जाती है। संजय के साथ भी ऐसा ही हुआ। अपनी फिल्मों पर काम करने को लेकर उत्साहित थे संजय कि तभी ये खबर आ गई। संजय के कोरोना संक्रमित होने के डर के बीच उनका चेकअप किया गया। चेकअप के दौरान सामने आया कि उनको सीधे फेफड़े से सांस नहीं आ रही थी। डॉक्टर ने संजू बाबा का सीटी स्कैन किया। रिपोर्ट में पता चला कि सीधे फेफड़े में कुछ लिक्विड जमा है। दोनों फेफड़ों में घाव जैसा कुछ नजर आया। जैसे ही संजय को फेफड़ों में घाव की बात पता चली तो वो परेशान हो गए और डॉक्टरों से लगातार सवाल पूछने शुरू कर दिए। संजू बाबा को बताया गया कि ये बैक्टीरिया का इन्फेक्शन हो सकता है, ज्यादा एक्सरसाइज करने से भी ऐसा हो सकता है, टीबी का खतरा भी हो सकता है या फिर कैंसर भी हो सकता है। डॉक्टरों ने फ्लूइड निकाल दिया। लगभग 1.5 लीटर के आसपास ये फ्लूइड निकला, जिसको आगे जांच के लिए भेजा गया। Sanjay Dutt को 2 दिन अस्पताल में ही रहना पड़ा। इस दौरान डॉक्टर भी संजय के सभी सवालों के जवाब देते नजर आए। सूत्रों की माने तो संजय को बताया गया कि उन्हें PET scan कराना होगा। उनका ये टेस्ट पूरा होने ही वाला था कि हिस्टोपैथोलॉजी डिपार्टमेंट को पता चला कि उनके फ्लूइड में कैंसर सेल्स मिले हैं। PET scan में भी कैंसर की पुष्टि हुई। कैंसर की खबर सुनते ही Sanjay Dutt के होश फाख्ता हो गए। हालांकि बीमारी को लेकर तुरंत उनकी काउंसलिंग भी कराई गई। काउंसलिंग के बाद संजय को ऑन्कोलॉजिस्ट के पास भेजा गया। इस दौरान संजय को बताया गया कि इस स्टेज में सर्जरी नहीं हो सकती, इसलिए कीमोथेरेपी का ही रास्ता अख्तियार करना होगा। आपको बता दें, यूं तो खबरें हैं कि संजय इलाज के लिए अमेरिका के मेमोरियल स्लोआन कैटरिंग कैंसर अस्पताल इलाज के लिए जा सकते हैं। हालांकि कहा जा रहा है कि संजय को अमेरिका जाने में मुश्किलें आ सकती हैं। ऐसा भी हो सकता है कि संजय को अमेरिका जाने की अनुमति ना मिले क्योंकि उनके पास वीजा नहीं है। खबरें ये भी हैं कि मुंबई ब्लास्ट में आर्म्स एक्ट के तहत संजय सजायाफ्ता मुजरिमों में शामिल रहे हैं, इसीलिए उनको वीजा मिलने में दिक्कत आ सकती है। लिहाजा वो अपने इलाज के लिए सिंगापुर की तरफ रुख कर सकते हैं। Bureau report, E24।